आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। आज हम इस आंशिक विश्लेषण में एक विशेष संयोग की बात करेंगे, जो जातक की हथेली पर उभरता है और जातक को महाधनाढ्य अरबपति खरबपति बनाता है। तो आइए करते हैं विश्लेषण। शुरुआत शनि के पर्वत से। शनि का पर्वत समतल हो, वहाँ पर कोई नेगेटिव साइन ना हो, और जो शनि पर्वत पर दो मनी एंटीना दिखा रहे हैं, वो तो जातक की संपन्नता में चार चाँद लगा रहे हैं। ऐसे में आपकी भाग्य रेखा केतु से या मणिबंध से निकले, स्पष्ट, गहरी, निर्दोष और शनि पर्वत तक पहुँच जाए। ऐसे में इस भाग्य रेखा से एक शाखा के रूप में सूर्य रेखा निकले, पतली, गहरी, स्पष्ट, निर्दोष और पहुँचे समतल सूर्य पर्वत पर, जहाँ कोई नेगेटिव साइन ना हो। लेकिन इस हथेली पर, सूर्य पर्वत पर एक स्पष्ट मछली का चिन्ह उभर रहा है, जो जातक को अति संपन्न बना रहा है। फिश जब भी सूर्य पर्वत पर उभरती है, जातक के जीवन में धन की बरसात करती है। ऐसा जातक बहुत ही प्रभावशाली होता है। ऐसा जातक अपनी बौद्धिक क्षमता से व्यापार के क्षेत्र में अपार सफलता प्राप्त करता है और अपार संपन्नता भोगता है। अरबपति खरबपति एक बड़े व्यापारिक साम्राज्य का स्वामी बन जाता है। तो हथेली पर ऐसा संयोग उभरना अपने आप में अति शुभ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।